हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अभी मैंने आपसे कल क्या कहा था कि कल का जो कोर्ट केस था वो कल पूरी तरह से हियरिंग नहीं हो पाई है, आधी हियरिंग बाकी थी और आधी हियरिंग आज होने को मैंने बोला था। तो फ्रेंड्स, जैसा कि मैं कल भी कहा था, सत्य परेशान हो सकता है लेकिन पराजित नहीं। तो फ्रेंड्स, आज आपका हियरिंग है, आपको मालूम है, तो अब आप लोग के मन में होगा कि कितने बजे हियरिंग होगा, हो गया कि नहीं हो गया। तो इससे पहले कुछ बड़ा अपडेट आ रहा है फ्रेंड्स, कुछ बड़ा इन्फॉर्मेशन आ रहा है न्यूज़पेपर्स के माध्यम से, जिससे आप लोग को और कंफर्म हो जाएगा कि कोर्ट केस जो है कैंडिडेट्स के ही पक्ष में आने वाला है। इसमें कुछ लोग परेशान हो रहे थे कैंडिडेट्स के पक्ष में आएगा तो हमारा कंपटीशन बढ़ जाएगा। तो फ्रेंड्स, ऐसे लोग जो कैंडिडेट्स की संख्या बढ़ने से डर जाते हैं, ऐसे लोग कभी भी कोई एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर सकते हैं। अगर आप लोग इनका सपोर्ट किए होते तो आप लोग का भी हेल्प हुआ होता। यानी कि जितना जल्दी केस खत्म होगा उतना जल्दी Exam Date आएगा, आपको ये बात मालूम है। लेकिन फिर भी आप लोग पता नहीं क्यों इन लोग से जलन रख, रख रहे हैं। सभी लोग, मैं नहीं कर रहा हूँ, कुछ लोग हैं, हो सकता है मतलब एक करोड़ पंद्रह लाख फॉर्म है तो उसमें एक दो लाख ऐसे हैं जो चाह रहे हैं कि जो ये कोर्ट केस है ये जल्दी ख़त्म ना हो या फिर इन्हें मॉडिफिकेशन लिंक ना मिले। बट इन्हें ये नहीं मालूम है कि बिना मॉडिफिकेशन लिंक के एग्ज़ाम हो ही नहीं सकता है, क्योंकि इसमें कैंडिडेट्स की कोई गलती नहीं है, पूरा रेलवे की ही गलती है। आप इस न्यूज़पेपर कटिंग में देख भी सकते हैं क्या लिखा है। कैट ने पूछा पासपोर्ट से भी ज़्यादा कठिन प्रक्रिया क्यों। अब मैं इसमें डिटेल न्यूज़ दिखाता हूँ आपको, फिर मैं बताऊंगा कि आज की हियरिंग कब तक हो सकती है और कितने नंबर पे लगी हुई है। ठीक है, अभी मैं बता देता हूँ कोर्ट में पाँचवें नंबर की हियरिंग अभी चल रही है, जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ उसके अकॉर्डिंग टाइमिंग लगभग ग्यारह बजे रहा है। ठीक है, तो हम देखते हैं आगे क्या लिखा हुआ है, ये देख लेते हैं पहले, फिर हम आगे बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, कभी भी आप लोगों को कोऑपरेट करना चाहिए, कभी सेल्फिश नहीं बनना चाहिए लाइफ में। यहाँ देखिए क्या लिखा है, कैट ने पूछा पासपोर्ट से भी ज़्यादा कठिन प्रक्रिया क्यों। सुनवाई शॉर्ट में देख लेते हैं। रेलवे के ग्रुप डी भर्ती परीक्षा में फॉर्म निरस्त किए जाने का मामला, रेलवे के अधिवक्ता ने कुछ कागज़ पेश करने को वक्त मांगा। तो फ्रेंड्स, आपको मैं शुरू से कह रहा हूँ, पिछले एक महीने से लगातार कह रहा हूँ कि रेलवे ही लेट कर रहा है, बाकी कोई लेट नहीं कर रहा है। ठीक है, रेलवे अगर डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करा दिया होता तो अब तक मामला खत्म हो गया होता। इसीलिए मैं कह रहा था कि अगर आप लोग ट्विटर कैंपेन चला ही रहे हैं तो ऐसे डिमांड के लिए चलाइए जिसका कुछ इफेक्ट पड़े। आप लोग इसके लिए कैंपेन चलाए होते कि रेलवे जल्द जल्द केस खत्म करे तो ऑटोमेटिक Exam Date आ गया होता। लेकिन आप लोग Exam Date की डिमांड कर रहे हैं, कैलेंडर की डिमांड कर रहे हैं, बट जो मेन कारण है Exam Date ना आने का, उसका आपने कभी डिमांड किया ही नहीं कि इसकी वजह से एग्जाम रुका हुआ है। कभी इस पर भी आप लोग ध्यान दे लो फ्रेंड्स कि आपका Exam Date जो इसी वजह से रुका हुआ है, एक कारण था आपका एन टी पी सेवन्थ जो अभी तक नहीं हुआ था तो वो हो चुका। अब क्या है दूसरा कारण, आपका ये कोर्ट केस। जब तक ये कोर्ट केस खत्म नहीं होगा, जब तक मॉडिफिकेशन लिंक नहीं आएगा, तब तक आप ग्रुप डी एग्जाम के बारे में सोच भी नहीं सकते हैं, चाहे कितना ट्विटर कैंपेन चला ले, चाहे कितना ट्रेन रोक ले, कुछ भी कर ले। ठीक है, क्योंकि रेलवे मजबूर है, जब कोर्ट में केस चल रहा है तो भले ही ऑफिशियल स्टे नहीं लगा, बट समझे कि स्टे ही है, क्योंकि कोर्ट केस के रहते हुए एग्जाम नहीं हो सकता है। क्योंकि रेलवे भी जानता है मॉडिफिकेशन लिंक देना उसकी मजबूरी है, क्योंकि यहाँ कैंडिडेट्स की गलती नहीं है। और रेलवे कभी भी दो बार एग्जाम करा के अपना पैसा एक्स्ट्रा खर्च नहीं करेगा, अपना घाटा नहीं करेगा। जैसा कि कुछ यूट्यूबर्स ने अफवाह फैलाया था कि जिनका फॉर्म एक्सेप्ट हो चुका है उनका एग्ज़ाम करा लिया जाएगा और बाद में modification link दिया जाएगा, फिर उनका एग्ज़ाम अलग से कराया जाएगा। तो ऐसा कभी भी पॉसिबल नहीं है, ये प्रैक्टिकली कभी हो ही नहीं सकता है। रेलवे इतना पैसा अलग से खर्च करने वाला नहीं है अपने पास से, ठीक है। तो सभी का एग्ज़ाम एक साथ होगा और यही कारण है कि बिना केस खत्म हुए, बिना modification link आए आपका एग्ज़ाम नहीं हो सकता है, ठीक है। तो हम देख लेते हैं, कोर्ट केस भी खत्म होने वाला है, बहुत से लोग सपोर्ट नहीं किए, बहुत से लोग सपोर्ट भी किए, ठीक है। तो चलता रहता है ऐसा हर जगह, कभी भी कोई भी मतलब क्या है सभी को संतुष्ट नहीं कर सकता है, या कभी भी मतलब कि कोई बात सभी को पसंद नहीं आ सकती है, सिंपल सी बात यही है। तो देखते हैं इसमें डिटेल में क्या लिखा हुआ है। प्रयागराज का वरिष्ठ संवाददाता, रेलवे के ग्रुप डी परीक्षा में आवेदन के दौरान साढ़े चार लाख छात्रों के फॉर्म निरस्त कर दिए जाने के मामले की सुनवाई सोमवार को भी हुई, यानी कि कल जो मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है। कल जो सुनवाई हुई थी मैंने उसका डिटेल दे दिया था कि पार्ट हियरिंग हुई थी, बाकी हियरिंग आज होना है। तो आगे क्या लिखा है, केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण इलाहाबाद कैट में चल रहे इस मामले में याचिकाकर्ता छात्र के अधिवक्ता सिद्धार्थ मिश्र और रेलवे अधिवक्ता के बीच जोरदार बहस हुई। दोनों ने अपने अपने तर्क रखे। अधिवक्ता सिद्धार्थ मिश्र ने बताया कि कोर्ट ने इस मामले पर गंभीर रुख अख्तियार किया है। कहा है कि रेलवे रिक्रूटमेंट सेल आरआरसी की आवेदन की प्रक्रिया पासपोर्ट से भी कठिन थी। ऐसा क्यों हुआ कि साढ़े चार लाख छात्रों के आवेदन निरस्त करने पड़ गए? रेलवे के अधिवक्ता ने कुछ कागज पेश करने को मंगलवार तक का वक्त मांगा। फ्रेंड्स, ये वही कागज जिसके वजह से एक महीने से केस लटका हुआ है, ये वक्त पे वक्त मांग रहे हैं। अभी दो हफ्ते का नोटिस मिला था कोर्ट तरफ से, वो भी नहीं हो पाया उस टाइम भी। अब फिर एक दिन का टाइम मांगे, यानी आज का मांगे हैं। तो इसलिए मैं कहता हूँ फ्रेंड्स, अगर आप लोग डिमांड कर रहे हैं ट्विटर के माध्यम से, कुछ अच्छा डिमांड करें। डिमांड ये करें कि जल्द से जल्द रेलवे अपना डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कराए और अपना बात रखे कोर्ट में, ताकि केस जल्द से जल्द खत्म हो सके और Exam Date घोषित हो सके, ठीक है। तो वक्त मांगा, अब सुनवाई सत्ताईस जुलाई को होगी, यानी कि आज। अधिवक्ता ने बताया कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सुनवाई हुई। केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण में दो जजों की बेंच में हुई सुनवाई पर हजारों छात्रों की निगाह लगी रही। फॉर्म निरस्त होने के बाद रेलवे रिक्रूटमेंट सेल आरआरसी के रुख से नाराज करीब साढ़े चार लाख छात्र इस लड़ाई को आगे बढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो सच में आगे बढ़ा रहे हैं, पहले ट्विटर कैंपेन के माध्यम से, फिर वहाँ जा करके काफ़ी लोग वहाँ कोर्ट के अंदर हैं जो लगातार अपडेट दे रहे हैं कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी जैसे मैं बोला ना कि अभी पांचवें केस की हियरिंग चल रही है और देख लेते हैं कि आपका अपना केस किस नंबर पे लगा हुआ है, यानी कि जो ये आपका modification link का जो मामला चल रहा है ये किस नंबर पे, ये भी देख लेते हैं, और कब तक हो सकता है, कितने बजे तक, ये भी देखते हैं। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए आज का पूरा ये कॉज लिस्ट मैंने डाउनलोड कर लिया है, ये फ्रेश एडमिशन का लिस्ट है, इसमें आपका नहीं रहेगा। फिर आपका M A for condonation of delay ये भी नहीं रहेगा, कॉन्टेम्प्ट पिटिशन इसमें भी आपका नहीं रहेगा। फिर फॉर और डायरेक्शंस that is मासरस इसमें भी नहीं रहेगा आपका, ठीक है। फिर आगे देखते चलते हैं, फिर देखिए पार्ट थर्ड मैटर्स, अब मैंने आपसे कल बोला ही था कि ये पार्ट थर्ड मैटर्स में आएगा क्योंकि आधी हियरिंग हुई, आधी हियरिंग रुक गई, यानी आधी कल हुई थी, आधी आज होनी बाकी है। और कारण क्या था, रेलवे ने डॉक्यूमेंट प्रोवाइड नहीं कराया है, जिसकी वजह से सारी प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ रहे हैं कैंडिडेट्स को, जिनका एग्जाम होना है वही फेस कर रहे हैं, जो अभी मॉडिफिकेशन लिंक इंतजार कर रहे हैं वही प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। महज इसी वजह से ये डॉक्यूमेंट अगर रेलवे प्रोवाइड करा देता तो ऑर्डर आ जाता। आज उम्मीद है ऑर्डर आ जाएगा, आज केस बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगा। हमें लगता है लंच से पहले यानी डेढ़ बजे से पहले इसकी हियरिंग हो जानी चाहिए, क्योंकि आप देख रहे हैं कि अट्ठाईसवें नंबर पर ये केस है, तो चांसेस है कि इसकी हियरिंग हो जानी चाहिए और आज फाइनल ऑर्डर भी आ जाना चाहिए अगर रेलवे अपना डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करा देता है तो। मैं तो आपसे यही कहूँगा कि अगर आप लोग कहीं किसी जोन के आसपास रहते हैं, आरआरसी के आसपास या फिर आरआरबी के आसपास, तो वहाँ पे जाके जरूर कांटेक्ट करें और इस केस के बारे में डिस्कशन करें और बोलें कि वो डॉक्यूमेंट्स क्यों नहीं प्रोवाइड कराएं। आप लोग उन पे दबाव बनाएं, ना कि ट्विटर कैंपेन चलाएं, तो इसका ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा। अदरवाइज आप ऐसे परेशान होते रह जाएंगे और Exam Date आने वाला नहीं है और रेलवे कभी भी कैलेंडर जारी करता नहीं है, ठीक है। तो इसकी हियरिंग फ्रेंड्स उम्मीद है डेढ़ बजे तक होगा। जैसा इसका हियरिंग कंप्लीट होता है, जैसे ही जो इन्फॉर्मेशन आता है मैं आपको जरूर प्रोवाइड कराऊंगा, ताकि आप लोग श्योर हो सकें कि आज के केस में क्या हुआ। वैसे उम्मीद यही है फ्रेंड्स कि आज ये केस खत्म हो जाएगा और आपको बहुत ज़्यादा परेशान होना नहीं पड़ेगा और फिर आपका Exam Date भी बहुत जल्द घोषित हो जाएगा। जैसा कि मैं शुरू से कह रहा हूं कि आपका एग्जाम जो है पंद्रह सितंबर के बाद हो सकता है, उससे पहले चांसेस नहीं है क्योंकि उससे पहले एसएससी के एग्जाम्स हैं, चार से बारह अगस्त तक सीएचएसएल है, फिर तेरह से चौबीस तक आपका सीजीएल है, फिर पच्चीस छः छब्बीस मतलब आपका इस वो हो सकता है, एमटीएस भी हो सकता है। अभी तक उसका कैलेंडर नहीं आया, Exam Date नहीं आया है, मतलब कैलेंडर में एसएससी एमटीएस को मेंशन नहीं किया गया है, बट हो सकता है एमटीएस भी करा दिया जाए। और अगर कोविड का थर्ड वेव आ जाता है तो फिर ना तो एमटीएस हो पाएगा और ना ही ग्रुप डी हो पाएगा। लेकिन जो लोग दावे कर रहे थे अगस्त में एग्जाम होगा, बीस अगस्त से होगा, उनका नाम आप लोग मत भूलिएगा, उनको जरूर याद करिएगा अच्छे से, ठीक है, पूरे रिस्पेक्ट के साथ, ताकि याद रहे कौन कौन ऐसा दावा किया था, ठीक है। मैं तो कभी नहीं कहा कि अगस्त में एग्जाम होगा, मैं बार बार कह रहा हूँ पंद्रह सितंबर के बाद ही चांसेस है, क्योंकि अभी तक जो है एसएससी के एग्जाम्स कंप्लीट नहीं हुए हैं, तो रेलवे का एग्जाम कैसे हो सकता है। अभी वो एग्जाम जो अभी तक शेड्यूल भी नहीं हुआ था, इसका कोई डेट भी नहीं आया था, ठीक है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करता हूँ आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।